हाल ही में शिल्पा शेट्टी ने कुछ मीडिया हाउसेस पर डिफेमेशन Case किया था। 25 करोड़ का ये डिफेमेशन Case था, जिसमें कहा गया कि शिल्पा शेट्टी की पर्सनल Life को लेकर मीडिया में बहुत गलत खबरें चलाई गई। इसी टाइम से ठीक 20 साल पहले भी शिल्पा शेट्टी की पर्सनल Life को लेकर कई सारे आर्टिकल्स लिखे गए थे और तब भी शिल्पा शेट्टी ने एक डिफेमेशन Case किया था। ये बात है ईयर 2001 की। जाहिर सी बात है, शिल्पा शेट्टी की Life में तब काफ़ी उतार चढ़ाव आया था। अक्षय कुमार को वो डेट कर रही थी, लेकिन अक्षय ने ट्विंकल के लिए शिल्पा को डिच कर दिया और यही वो टाइम था जब अक्षय से रिश्ता टूटने के बाद शिल्पा के लिंकअप्स की बातें बहुत आने लगी। एक पर्टिकुलर मैगजीन थी जिसने शिल्पा शेट्टी को लेकर एक के बाद एक ऐसे आर्टिकल्स लिखे और उसमें ऐसे शब्दों का प्रयोग किया जिससे शिल्पा शेट्टी काफ़ी आहत हो गई। तीन आर्टिकल्स लिखे गए थे। एक में बताया गया कि शिल्पा शेट्टी का अफेयर दो एक्टर्स के साथ है, जिसमें से एक एक्टर मैरिड है। तो जाहिर सी बात है, तब अक्षय कुमार की शादी हुई ही थी। हालांकि अक्षय कुमार ही थे, ये बात कंफर्म नहीं है, लेकिन उस दौरान बातें यही चल रही थी। दूसरी बात यह भी है कि उस दौरान शिल्पा शेट्टी का नाम सलमान खान से भी जोड़ा गया था, तो ये भी एक इस तरह की खबर आई थी। और इसके अलावा एक और आर्टिकल छापा गया था, तीसरा आर्टिकल, जिसमें कहा गया था कि शिल्पा शेट्टी एक मैरिड मैन को डेट कर रही है। कुछ इस तरीके से शिल्पा शेट्टी के लिए ये बातें लिखी गई थी और आर्टिकल में लिखा गया था कि अगर एक एक्टर के दूसरे एक्ट्रेसेस के साथ शादी के बाहर भी अफेयर होते हैं तो उसे वुमेनाइज़र कहा जाता है, तो अगर औरत मल्टीपल अफेयर्स रखती है तो उसे मैनाइज़र क्यों नहीं कहा जाता। ये कुछ शब्द थे जिससे शिल्पा शेट्टी काफ़ी आहत हुई। शिल्पा शेट्टी ने ईयर 2001 में उस मैगजीन के खिलाफ डिफेमेशन Case किया। 20 करोड़ रुपए का ये डिफेमेशन Case था। शिल्पा शेट्टी को कोर्ट में रिप्रेजेंट किया उसी वकील ने जिसका हम नाम काफ़ी बार सुन चुके हैं सुशांत सिंह राजपूत मामले में, सतीश मान शिंदे तब शिल्पा शेट्टी के वकील थे और उन्होंने शिल्पा शेट्टी के लिए ये मानहानि का दावा लड़ा था। ये मैगजीन थी स्टारडस्ट।